हाय फ्रेंड्स, सो अब मैं इस वीडियो में शेयर करूंगा आपसे जो जूनियर असिस्टेंट mock test मैंने अटेम्प्ट किया था उसके सॉल्यूशंस। सो सेक्शन वाइज मैं सॉल्यूशंस प्रोवाइड करूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे जो है जब भी आप टेस्टबुक डॉट कॉम पे पेपर देते हैं, कोई भी अटैम्प्ट करते हैं, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख जाता है। जब वो पेपर पूरा ख़त्म हो जाता है तो यहाँ पे दो ऑप्शन दिख जाते हैं आपको, सॉल्यूशन और एनालिसिस का। तो जैसे मैंने पेपर दिया था सिक्सटीन मई को, आप देख सकते हैं डेट, तो इसमें आपको रैंक दिख रही है ट्वेंटी फर्स्ट, मतलब एक हज़ार अस्सी में से इक्कीसवीं रैंक, और मार्क्स वन सेवेंटी सिक्स। तो इसमें अगर देखो टू फोर्टी का पेपर तो नहीं आएगा, टू हंड्रेड का आएगा, तो आपको अराउंड एक सौ अस्सी टारगेट करके ही चलना है, ठीक है। एक सौ सत्तर प्लस तो लेके ही चलना है, तभी जो है आपको एक सीट की गारंटी मिल सकती है, सिलेक्शन की गारंटी तभी मिल सकती है। बिकॉज इन टाइपिंग, या तो आपकी टाइपिंग बहुत ही ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए, तब आपको वहाँ पे बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। सिक्सटी परसेंट टाइपिंग का जो है यहाँ पे वेटेज होता है, फोर्टी परसेंट इस पेपर का वेटेज होगा। तीनों में junior assistant, stenographer and commercial assistant second, तीनों में सेम जो है पैटर्न चलता है। तो चलिए हम सॉल्यूशन पे क्लिक करते हैं और देखते हैं कि जो हमने mock test दिया था उसके सॉल्यूशंस क्या हैं। तो इट इज़ लोडिंग. ओके, सबसे पहले मैं आपको जीके का सॉल्यूशन दिखाऊंगा और हर एक पार्ट की, यानी यहाँ पे देखो पांच पार्ट है, रीजनिंग, मैथमेटिक्स, जीके, हिंदी और इंग्लिश, सबकी मैं अलग-अलग सेपरेट वीडियो बना दूंगा ताकि आपको जो है आसानी से आप देख सको कि किस किस सेक्शन में कौन सी स्ट्रेटजी होनी चाहिए। तो स्टार्ट करते हैं विद द फर्स्ट क्वेश्चन. तो आप यहाँ देख सकते हैं, आपको यहाँ पे जो ये जो डैशबोर्ड है यहाँ पे दिख जाता है कि कितने क्वेश्चन सही थे आपके। तो ट्वेंटी मैंने सही किए थे, दस मेरे गलत हो गए थे, मैंने कोई भी क्वेश्चन छोड़ा नहीं था, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे पद्म पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस, मैं इसको हाईलाइट भी कर देता हूँ आपके लिए ताकि आपको दिख जाए। पद्म पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस के निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार राजस्थान से नहीं है? तो किन किन्होंने इनमें से इन सारे व्यक्तियों ने पद्म पुरस्कार जीता, तो वो कौन से इंसान है जो राजस्थान से कोई संबंध नहीं रखते? इसका बेसिकली क्वेश्चन का मतलब ये है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि लवा खान राजस्थान से संबंधित है, ठीक है, ये है, ये भी है, श्याम सुंदर पालीवाल भी है, अर्जुन सिंह शेखावत भी हैं, गुलाम रसूल खान नहीं है। और मैं इसके डिटेल आपको दिखा देता हूँ नीचे, ये देखो, गुलाम रसूल खान को पद्म पुरस्कार दिया गया और ये जम्मू कश्मीर से हैं, ठीक है, जम्मू कश्मीर से हैं ये। तो हमें तो बताना था जो राजस्थान से संबंध नहीं है, तो ये गुलाम रसूल खान नहीं है। आप अदर इसके जो है बेसिक डिटेल दे सकते हैं कि लवा खान जो है वो कला के क्षेत्र में काम करते हैं, जोधपुर के मांगनिया लोक गायक <clears throat> हैं ये, ठीक है। और श्याम सुंदर पालीवाल सामाजिक कार्यकर्ता है। <clears throat> इनका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या तो आप इस पेपर को खुद भी जाकर अटैम्प्ट कर सकते हैं टेस्टबुक डॉट कॉम से।
और इसी तरह अर्जुन सिंह शेखावत साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में। तो आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या आप जाके खुद इस पेपर को अटेम्प्ट कर सकते हैं। <clears throat> सॉरी। तो चलिए सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं। ग्रामीण विकास के लिए केंद्र सरकार के प्रमुख कार्यक्रम उन्नत भारत अभियान को राजस्थान के कितने जिलों में शुरू किया गया? तो ग्यारह जिलों में शुरू किया गया, ठीक है। और उन ग्यारह जिलों के, ये ग्यारह जिलों में शुरू किया गया और उन ग्यारह जिलों के नाम भी मैं आपको बता देता हूँ। ये रहे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अजमेर, अलवर, भरतपुर, बूंदी, दौसा, दो, धौलपुर, जयपुर, करौली, सवाई माधोपुर, टोंक, ये ग्यारह जिले हैं, ठीक है। यहाँ पे यूबीए स्कीम शुरू की गई थी। तो आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या आप खुद भी पेपर अटेम्प्ट कर सकते हैं यहाँ पे जाके, जैसी आपकी जो भी आपको ठीक लगे वो कर सकते हैं। तो यहाँ पे की पॉइंट्स देख लीजिए कि <clears throat> एक तो इस मिशन का उद्देश्य क्या था, तो यहाँ पे लिख रखा है कि उन्नत भारत अभियान का उद्देश्य उच्च शिक्षण संस्थानों को ग्रामीण भारत के लोगों के साथ विकास चुनौतियों की पहचान करने और स्थायी विकास में तेजी लाने के लिए उचित समाधान विकसित करने में सक्षम बनाना है। और एडिशनल इन्फॉर्मेशन देखना चाहे वो भी देख सकते हैं कि ये कब शुरू किया गया औपचारिक रूप से और कौन से मिनिस्ट्री ने इसको शुरू किया। पर आपको इतना जानने की जरूरत नहीं है, बेसिकली हमें इतना जानना है कि राजस्थान में कौन-कौन सी जिलों में ये स्कीम चल रही है। तो सेंट्रल, सेंटर की जो भी स्कीम, जो बहुत ही एक इंपॉर्टेंट स्कीम्स होते हैं, जो नीति आयोग वगैरह जो बनाते हैं, उन सारी स्कीम्स का हमें पता होना चाहिए कि ये स्कीम्स राजस्थान की किन-किन एरियाज़ में वर्क कर रही है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। राजस्थान की <clears throat> राजस्थान की स्वाति राठौड़ 2021 में 26 जनवरी की परेड में फ्लाई पास्ट का नेतृत्व करने वाली पहली महिला फ्लाइट लेफ्टिनेंट बनी। वह राजस्थान के किस जिले की है? तो अगर आपको पता हो कि मैंने Current Affairs की एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने इसको अच्छे से बताया था कि स्वाति पाली स्वाति राठौड़ है, इनका क्वेश्चन आएगा। मूमल में भी इसके बारे में दे रखा था, बहुत इंपॉर्टेंट ये जो है व्यक्तित्व है और इनका क्वेश्चन आएगा ही आएगा। तो आपको पता होना चाहिए। उसमें मैंने बताया था कि ये नागौर जिले की है, देखिए, ठीक है। तो मैंने इसको सही करेक्ट लगाया था क्योंकि मुझे याद था वहाँ से। और आप इनके बारे में एडिशनल इन्फॉर्मेशन देखना चाहें तो नीचे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं कि भारतीय वायुसेना की फ्लाइट कप्तान स्वाति राठौड़ राजस्थान के रहने वाली है। इन्होंने गणतंत्र दिवस में फ्लाई पास्ट का नेतृत्व किया था, नागौर जिले की हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। मार्च 2021 में किस देश ने सड़क सुरक्षा विश्व श्रृंखला का फाइनल जीता? तो भारत ने जीता था। और एडिशनल इन्फॉर्मेशन भी आप देख सकते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2021 में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का विषय क्या था? तो इसका विषय था नेतृत्व में महिला, एक कोविड नाइन्टीन दुनिया में एक समान भविष्य को प्राप्त करना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगर इसकी एडिशनल डिटेल्स भी देख लीजिए, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो इसका थीम ये था, आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है, ये भी आपको ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी सरकार ने राज्य में कुपोषण से निपटने के लिए सामर अभियान, तो जितने भी स्कीम्स होती है like for schemes by the state governments जो बहुत इंपॉर्टेंट होती है, जैसे इंडियन गवर्नमेंट ने पोलियो से निपटने के लिए स्कीम्स चलाई थी काफ़ी और आज हम पोलियो से मुक्त हो चुके हैं। सेम लाइक अगर जो पिछड़े हुए राज्य जैसे झारखंड हो गया, बिहार हो गया, वहाँ पे कुछ कुछ स्कीम्स चलती है जो स्पेसिफिक होती है उस राज्य से संबंधित। तो यहाँ पे जो सामर, ये दिख रहा है सामर अभियान, तो ये सामर अभियान स्पेसिफिक है झारखंड सरकार का। तो वहाँ पे जो कुपोषण की काफ़ी समस्या आदिवासी एरिया है, आपको पता ही होगा, नक्सलवाद भी बहुत ज़्यादा है वहाँ पे, तो इस वजह से ये स्कीम चलाई गई है ताकि यहाँ पे जो इन सब चीज़ों चीज़ों को हैंडल कर सकें और कुपोषण की समस्या से वो है स्टेट को बाहर निकाल सकें। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका फुल फॉर्म भी देख सकते हैं, strategic action for malnutrition and anaemia reduction. और इसमें जो है और भी डिटेल्स आप देख सकते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट भी देख लो कि झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन है, राज्यपाल श्रीमती द्रौपदी मुर्मू है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। जयपुर में जंतर मंतर का निर्माण किस शासक द्वारा किया गया? तो महाराज सवाई जयसिंह द्वितीय ने कराते हैं, तो सबको पता ही होगा। इसका एडिशनल डिटेल्स देख लो, स्क्रीनशॉट ले लो या तो। और इस ये इसका काम क्या आता है, ये आपको पता होना चाहिए कि जो जंतर मंतर वो यूज़ क्या आता है। तो भाई ये जो आकाशीय वस्तुओं की स्थिति और दूरी मापने के लिए एक वैधशाला है। ठीक है, ये इस चीज़ का आप ध्यान रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित शासकों में से संगीत मीमांसा और संगीत राज किसने लिखा था? तो भाई महाराणा कुंभ ने लिखा था ये। और यहाँ पे आप देख सकते हैं महाराणा कुंभ सिसोदिया वंश के राजा थे, मेवाड़ के शासक थे। और महाराणा कुंभ की उपाधियां अभिनव आचार्य, राजगुरु, दानगुरु, हलगुरु, रा, रानो रासो। ठीक है, ये सब इनकी उपाधियां थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। राजस्थान के इतिहास में किसे कलयुग के कर्ण के नाम से जाना जाता है? ये मैंने गलत लगा दिया, तो राणा सांगा, इसमें रा, राव लूण कर्ण सर आएगा। ठीक है, राव लूण कर्ण आएगा इसमें। यहाँ पे देख सकते हैं आप, बीकानेर के राव पीढ़ी के तीसरे जो राजा थे ये, उन्होंने पाँच पंद्रह सौ पाँच से पंद्रह छब्बीस तक शासन किया। जोधपुर के राव बीका के पुत्र थे, इन्हें कलयुग के कर्ण के नाम से जाना जाता है। एडिशनल इन्फॉर्मेशन देख लीजिए, राव बीका बीकानेर बीकानेर से रिलेटेड है, राव लूणकरण भी बीकानेर से रिलेटेड है, राणा सांगा मेवाड़ से और सवाई जयसिंह अंबर से। सवाई जयसिंह अंबर मतलब आमेर, और एक कछवाहा वंश मतलब जो जयपुर के वंश, जयपुर के राजा थे वो कछवाहा वंशज थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को किस युद्ध में हराया था? ये तो ये मैंने गलत लगा दिया, महाराणा सांगा ने एक्चुअली इब्राहिम लोदी को खतौली के युद्ध में हराया था। खानवा मुझे गलत याद रह गया, खानवा में बाबर थे, लोदी नहीं थे, बाबर थे उसमें। ठीक है, तो अब देखो इसमें खतौली पे करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर। महाराणा संग्राम सिंह या राणा सांगा के नाम से लोकप्रिय एक उग्र राजपूत याद थे, ठीक है, ये सब थे। उनका जन्म 12 अप्रैल को हुआ था चौदह सौ बयासी में। इब्राहिम लोदी के ने मेवाड़ के खिलाफ एक हमले का नेतृत्व किया। बूंदी के खतौली के पास एक भयंकर युद्ध हुआ, सुल्तान हार गया और वो भाग गए, ठीक है। अगले वर्ष उन्होंने फिर से जो है युद्ध किया और फिर महाराणा फिर से सुल्तान की सेना को महाराणा ने धौलपुर के पास बादी में हराया था। तो आपको ये याद रखना है कि इब्राहिम लोदी की सेना को हराया था राणा सांगा ने। और ये बहुत इंपॉर्टेंट युद्ध तीनों ही सारंगपुर, सिवाना और खानवा। तो खानवा तो हुआ था सम्राट बाबर के जो है हमलावर ताकत और मेवाड़ के राणा सांगा, ठीक है। और राणा कुंभा खिलजी के बीच हुआ था सारंगपुर। और फिर आपका अलाउद्दीन खिलजी की सेना और सुतला देव राजा जो थे उनके बीच में लगा, लड़ा गया था सिवाना का युद्ध। तो भाई सारंगपुर में भी खिलजी जीता था और सिवाना में भी खिलजी जीता था। खानवा में ये जीते थे अपने बाब, ये बाबर जीत गया था, ये याद रखना आप। राजस्थान में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान जयपुर का शासक कौन था? तो महाराजा राम सिंह द्वितीय थे। मुझे पहले थोड़ा डाउट लग रहा था कि महाराज तख्त सिंह भी हो सकते हैं, पर तख्त सिंह नहीं थे। तख्त सिंह देख लेते कहाँ के थे, तो महाराजा तख्त सिंह का आई थिंक उन्होंने दे नहीं रखा। ओके, मुझे जहाँ तक लगता है महाराजा तख्त सिंह जोधपुर के थे आई थिंक. सो आप एक बार चेक कर लेना महाराज तख्त सिंह कहाँ के थे, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट नेम है जो पूछे जाते हैं। तो देखो राम सिंह द्वितीय थे और ये आप एडिशनल डिटेल दे सकते हैं। जयपुर शहर को एक दूसरा कोलकाता, जिसे कोलकाता भी कहा जाता है, के रूप में बदलना चाहते थे। उनके द्वारा प्रसिद्ध जयपुर जूलॉजिकल गार्डन बनवाया गया। ये भी आप याद रखना कि जयपुर का प्रसिद्ध जूलॉजिकल गार्डन किसने बनवाया था, तो महाराजा राम सिंह द्वितीय ने बनवाया था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बीबी का मकबरा एक ऐतिहासिक स्मारक कहाँ स्थित है? तो औरंगाबाद महाराष्ट्र में स्थित है। एडिशनल डिटेल आप देख सकते हैं, महाराष्ट्र में स्थित है। 1660 में मुगल सम्राट औरंगजेब द्वारा अपनी पहली और मुख्य पत्नी दिलरस बानू बेगम, जिनका मरण मरणोपरांत नाम क्या था, राबिया उद दुरानी, ठीक है, और इसलिए उन्होंने बनवाया था इनका बीबी का मकबरा, इनकी याद में बनवाया गया था 1660 में, ये याद रखना। सेवर की पहाड़ियों में से कौन सी नदी निकलती है? तो साही भी निकलती है। अदर नदियों के बारे में भी आप डिटेल देख लो, यहाँ पे एडिशनल डिटेल दे रखी है। सोटा साबी है साहिबी नदी, साहिब शाखा सेवर पहाड़ियों से, सोका आ, सोटा शाखा बैराट की पहाड़ियों से निकलती है। जलालपुर में दो शाखाएं मिलती है। तो ये सब एडिशनल डिटेल आप देख लेना, ठीक है।
काली मिट्टी राजस्थान के किस जिले में पाई जाती है? तो <clears throat> मैंने अर्लियर इसका आंसर गलत दे दिया था, इसमें बूंदी आएगा, चूरू नहीं आएगा, बूंदी आएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इम्पोर्टेंट पॉइंट में कौन-कौन सी मिट्टी कहाँ पाई जाती है। तो रेगिस्तानी मिट्टी, लाल पीली मिट्टी, लेटराइट मिट्टी, फिर आपकी मिश्रित लाल और काली मिट्टी एंड काली और जलोढ़ मिट्टी। तो ये देख लो आप, स्क्रीनशॉट ले लो या तो। और मानचित्र में जिसको इंग्लिश में देखना है तो वहाँ पे देख सकते हैं, राजस्थान का सॉइल का मानचित्र, मानचित्र है ये। तो इंडेक्स हो गई। और यहाँ पे desert soil, grey, brown, red and yellow, iron, red and black mixed, medium black soil, alluvial soil, ये सब देख सकते हैं आप, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो यहाँ पे काली मिट्टी बूंदी में पाई जाती है। भारत की जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान की महिला साक्षरता दर क्या है? तो बावन पॉइंट वन टू परसेंट है, ठीक है। यहाँ पे देख लो आप, एडिशनल डिटेल भी देख लेना। दक्षिण भारत के अधिकांश राज्यों में कुल साक्षरता के साथ साथ महिला साक्षरता राष्ट्रीय औसत से अधिक है। आपको पता ही होगा कि साउथ में एजुकेशन का लेवल काफ़ी अच्छा है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। डाबला, लालसोट, थुर, हैडर राजस्थान की निम्न में से किस खनिज की खान है? तो भाई ये लोहा अयस्क की है, मैंने इसको चूना पत्थर का समझ लिया था, पर ठीक है लोहा अयस्क की है, ये याद रखना आप। थोड़ा टफ क्वेश्चन था क्योंकि खाने बहुत सारी है, इसको याद करना बहुत एक हेडेक का काम है, पर फिर भी थोड़ा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो तो देख लेना, इंपॉर्टेंट साइट्स देख लेना, ठीक है। ये हम इसके एडिशनल डिटेल्स आप देख सकते हैं और इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा मिट्टी संरक्षण का सही तरीका नहीं है? तो अतिचारण इसका सही तरीका नहीं है। और मिट्टी संरक्षण के विभिन्न तरीके देख सकते हैं, वनीकरण, खाद और फसल चक्रण, सोपानिक खेती, विंड ब्रेक, फसल की कटाई, पलवार। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। राजस्थानी साहित्य धरती दोहरारे की रचना कन्हैयालाल सेठी। बहुत इजी प्रश्न था, बहुत जगह पूछा जा चुका है, तो आपको तो ये पता होना ही चाहिए। ये तो मतलब राजस्थान की बुक्स, राजस्थान अध्ययन में भी आता है, हम जो हिंदी वगैरह पढ़ते हैं वहाँ पे भी इनका काफ़ी नाम आता है, तो ये तो पता होना चाहिए। और ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन देख लो कि जो राजस्थान के महत्वपूर्ण लेखक हुए हैं उन सब की डिटेल्स, रूठी रानी, राजरूपक, ये सब किसने लिखे हैं देख लो आप। एक तो पृथ्वीराज रासो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत कॉमन क्वेश्चन है, तो सभी को पता होगा कि चंदबरदानी ने लिखा था। हम्मीर रासो, राम रासो, ये सब चीज़ें आप देख लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, स्क्रीनशॉट ले लेना इनके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये मैंने गलत कर दिया था, राजस्थान में तेरह ताली नृत्य रामदेवरा मेले में किया जाता है, मैंने पुष्कर लगा दिया था एक्चुअली। तो रामदेवरा मेले में तेरह ताली नृत्य किया जाता है, तो यहाँ पे आप देख लो, ये रामदेवरा मेले की फ़ोटो है। और यहाँ पे एडिशनल डिटेल देख सकते हैं। तेरह ताली राजस्थान का एक लोक नृत्य है जिसे रामदेवरा मेले में कामद समुदाय द्वारा प्रस्तुत किया जाता है।
और रामदेवरा मेला बाबा रामदेव जी तंवर राजपूत एक संत की याद में मनाया जाता है जिन्होंने चौदह सौ अट्ठावन में समाधि ली थी। ठीक है, ये आप एडिशनल डिटेल देख लो गोगा जी मेला के बारे में। ठीक है, इनको सांप देवता के नाम से जाना जाता है। फिर बाणेश्वर मेला है, इसके बारे में भी एडिशनल डिटेल देख सकते हैं कि ये डूंगरपुर में आयोजित किया जाता है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन शायद इसी का होगा, बाणे बाणेश्वर। हाँ देखो प्रसिद्ध आदिवासी मेला बेणेश्वर मेला किस जिले में लगता है? तो अभी हमने पढ़ा ही था, डूंगरपुर में लगता है। तो ये देख लो बाणेश्वर डूंगरपुर में लगता है। और सोम नदी द्वारा एक डेल्टा पर बनेश्वर में फरवरी के महीने में लगता है। ठीक है, कालाजी का मेला राजस्थान के बांसवाड़ा जिले में आयोजित किया जाता है। उदयपुर से जुड़े महत्वपूर्ण मेले और त्यौहार मेवाड़ महोत्सव और शिल्पग्राम मेले हैं। तो ये सब चीज़ें आप एडिशनल डिटेल भी देख लेना। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। राजस्थान के प्रमुख लोक देवता जिन्होंने जीवित समाधि ली थी, अभी अभी देखा था कि चौदह सौ अट्ठानवे में रामदेव जी ने जीवित समाधि ली थी। तो ये चीज़ याद रख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। शीतलेश्वर महादेव मंदिर कहाँ है? ये झालावाड़ में, मैंने अलवर लगाया था, गलत हो गया, झालावाड़ में। इसको कामेश्वर महादेव मंदिर भी बोला जाता है। ठीक है, तो इसके एडिशनल डिटेल्स देख लेना, ये जो भी है। इतना खैर इतने की जरूरत नहीं है हमें, तो बस इतना पता होना चाहिए मंदिर कहाँ है। इस एग्जाम में इतना डिटेल नहीं पूछेंगे, लेकिन अगर आप किसी अदर एग्जाम की तैयारी करें, जैसे एसआई की, आरएएस की, तो वहाँ पे डिटेल्स भी पूछते हैं, आपको बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ेगा डिटेल में जाके। बाम्बी समुदाय ने राजस्थान का कौन सा नृत्य किया था? कच्ची घोड़ी किया था। कच्ची घोड़ी, कामधोली, सरगरा बाम्बी समुदाय में प्रचलित है। ये तो ठीक है, ये अपना सही हो गया प्रश्न। और ये लोक नृत्य के बारे में देख लेना जो इम्पोर्टेंट है, आप लक्ष्य की बुक में सब दे रखे हैं, आप जा, जाके वहाँ से पढ़ लेना। कोई सी भी बुक हो आपके पास, सिखवाल हो या लक्ष्य हो, वहाँ पे एक पूरा अलग से जो है एक चैप्टर आता ही है कि लोक नृत्य के बारे में, तो आप वहाँ से इन सब चीज़ों को तैयार कर लेना, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। राजस्थान में अब तक कितनी बार राष्ट्रपति शासन लागू किया गया है? ये तो देखो एक कॉमन क्वेश्चन है, आपको पता होना ही चाहिए कि राजस्थान में चार बार राष्ट्रपति शासन लागू हुआ है। तो यहाँ पे ठीक है, तो आप और कब से कब तक, पहली बार का याद रखना और लास्ट बार का याद रखना, ये दो जरूर पूछेंगे। अगर क्वेश्चन इसके अलावा बनेगा तो यही बनेगा कि पहली बार राजस्थान में राष्ट्रपति शासन कब लागू हुआ। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ये ये जो दिख रहा है, पहली बार राजस्थान में राष्ट्रपति शासन तेरह मार्च से छब्बीस अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ तक लागू किया गया था। उस समय मोहनलाल सुखाड़िया, ये बहुत इंपॉर्टेंट हमारे जो है मुख्यमंत्री रहे हैं, चार बार बन चुके मुख्यमंत्री मोहनलाल सुखाड़िया जी। ठीक है, इन्होंने ही आधुनिक राजस्थान का निर्माण किया। ये क्वेश्चन भी पूछते हैं कि आधुनिक राजस्थान के निर्माणकर्ता कौन है, तो मोहनलाल सुखाड़िया जी आधुनिक भारत, आधुनिक राजस्थान के निर्माणकर्ता है। ठीक है, और लास्ट बार हमें दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे तक रहा था हमारे, पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ बानवे से तीन दिसंबर उन्नीस सौ तिरानवे तक, लगभग एक साल तक रहा था, ये देख सकते हो आप। तो पहले काफ़ी ज़्यादा राष्ट्रपति शा-, शासन लगते थे स्टेट्स में, अब तो काफ़ी जो स्टेबिलिटी है भारत में तो इतने ज़्यादा नहीं लगते। तो इस तरह कई हम कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं कि राष्ट्रपति शासन ज़्यादातर जम्मू कश्मीर या इन सब स्टेट्स में लगते हैं, ऐसा नहीं है। पंजाब में तो बहुत बार लगा है, पंजाब राजस्थान में भी काफ़ी बार लगा है। तो पहले काफ़ी लगते थे, अब नहीं लगते इतने, अब तो काफ़ी स्टेबिलिटी है स्टेट्स में, इसलिए अब इतने ये फ्रीक्वेंट नहीं होते। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से किस स्थान पर राजस्थान उच्च न्यायालय की मुख्य पीठ है? एक्चुअली मैंने इसमें गलती ये कर दी कि मुझे लगा कि उच्च पीठें कहाँ कहाँ है, एक्चुअली इसमें केवल एक पूछ रहा था। तो जोधपुर में मुख्य पीठ है, लेकिन जयपुर में उसकी एक एडिशनल ब्रांच है, जो आपको पता होगा रामबाग सर-, सर्किल पे है ही। अगर जो जयपुर से होंगे उनको पता होगा कि रामबाग सर्किल पे उच्च न्यायालय की एक पीठ है, पर जो मुख्य पीठ है वो तो जोधपुर में है, इसकी एडिशनल ब्रांच यहाँ पे है। तो मुझे लगा कि दोनों पूछ रहा है, इसलिए मैंने दोनों लगा दिए, बट यहाँ पे केवल एक पूछा है तो हमें जोधपुर लिखना है। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हो आप सोलह निचली न्यायिक अदाल-, अदालतें हैं जो जयपुर पीठ के अंदर आती है। मतलब जयपुर में भी पीठ है, लेकिन अगर मुख्य पूछेंगे तो फिर जोधपुर आंसर करना है आपको, यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है। और एक और ये क्वेश्चन याद रखना कि पहले मुख्य न्यायाधीश कमल कांत वर्मा थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछ सकते हैं। तो जो पहले पर्सन्स हुए राजस्थान में, चाहे पहले मुख्य न्यायाधीश हुए हों और जितनी भी हमारी गवर्नमेंट संस्थाएं, उनमें पहले पहली बार किसने पद को संभाला, कौन अध्यक्ष रहे, ये सब चीज़ें याद जरूर कर लेना, इनसे भी प्रश्न बन जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया, वरना ये क्वेश्चन मुझे अच्छे से आता था। बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम कोबालमिन होता है, मैंने राइबोफ्लेविन लिख दिया। राइबोफ्लेविन जो होता है बी टू का होता है, बी ट्वेल्व का नहीं होता। ठीक है, तो ये आप ज़रूर याद रखना, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लगभग हर बार S S C C G L में तो ये पूछा ही गया है। सी जी एल हो, सी एच एस एल हो, जो आपकी पी ओ की एग्ज़ाम होती है, इन सब में ये क्वेश्चन पूछते हैं। तो ये क्वेश्चन तो एक सदाबहार क्वेश्चन है कि आपका जो विटामिन है उसका नेम क्या है, रासायनिक उसका मतलब जो साइंटिफिक नाम क्या है। तो थायमिन होता है vitamin B one, riboflavin vitamin B two, niacin होता है विटामिन बी थ्री, और आपका फिर एस्कॉर्बिक एसिड होता है विटामिन सी, फिर कैल्सीफेरॉल होता है विटामिन डी, फिर टोकोफेरॉल होता है विटामिन ई, और फाइको, फाइलोक्विनॉन ये होता है विटामिन के। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
ओजोन दिवस कब मनाया जाता है ये मुझे पता नहीं था, सॉरी अभी भी मैंने गलती कर दी। सिक्सटीन सितंबर को मनाया जाता है। ओजोन दिवस मनाया जाता है सोलह सितंबर को। तो उन्नीस सौ पचानवे से हर वर्ष सोलह सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है और यह दिन ओजोन परत को नष्ट करने वाले पदार्थों पर मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, आपको याद होगा मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल क्या होता है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में ये साइन हुआ था कि हम ओजोन को बचाएंगे। <clears throat> ये प्रोटोकॉल था जो साइन हुआ था मॉन्ट्रियल में, और वहाँ पे सभी देशों ने ये जो है सहमति दी थी अपनी कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के अंदर हस्ताक्षर किए थे कि हम जो भी ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन रिलीज़ होते हैं ना, जो गैसेस रिलीज़ होती है जो ओजोन को नष्ट कर, जो ओजोन को नष्ट कर रही है एक तरह से, जैसे हमारी रेफ्रिजरेटर में जो गैस रिलीज होती है होती है क्लोरोफ्लोरो, जो C F C F two C L two, ठीक है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन होती है। तो इन गैसों को कम करने के लिए यहाँ पे हस्ताक्षर हुए थे। और अब इस पे मतलब अब तो ओजोन परत में सुधार भी हो रहा है, तो मतलब हमारे लिए काफ़ी अच्छी बात है ये। तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन सी एफ सी बोलते हैं इसको, ओजोन परत को शीत करने वाला प्रमुख पदार्थ है। ओजोन का अणुसूत्र भी याद रखना ओ थ्री होता है। ओजोन परत ज़्यादातर समताप मंडल में और आंशिक रूप से क्षोभ मंडल में उपस्थित है। एडिशनल इन्फॉर्मेशन देख लो, तीस जनवरी को शहीद दिवस मनाया जाता है क्योंकि इस दिन गांधी जी की मृत्यु हुई थी, तो इसलिए इस दिवस को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है तीस जनवरी को। इक्कीस अप्रैल को राष्ट्रीय लोक प्रशासन दिवस और पच्चीस दिसंबर को सुशासन दिवस। और ये पच्चीस दिसंबर को किसकी आ, किसका जन्म दिवस होता है? हमारे अटल बिहारी, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, पूर्व प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी का जन्मदिन होता है पच्चीस दिसंबर, तो उसको हम मनाते हैं सुशासन दिवस के रूप में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एक स्टील की गेंद पारे पर तैरती है। देखो कोई भी चीज़ किसी चीज़ पे तैरेगी ना, इसका मतलब ये है जिस चीज़ पे तैर रही है ना उस चीज़ का घनत्व ज़्यादा है, समझ रहे हो आप। देखो दो चीज़ काम करती है यहाँ पे, एक तो होता है बायोन्सी फोर्स होता है, उत्प्लावन बल, उत्प्लावक बल बोलते हैं हिंदी में इसको, बायोन्सी फोर्स इंग्लिश में बोलते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट यहाँ पे काम आता है। अब आप बोलोगे जहाज़ तो बहुत ज़्यादा डेंस होता है, पानी तो मतलब पानी इतना डेंस नहीं होता, जहाज़ ज़्यादा डेंस होता है, लोहा ज़्यादा डेंस होता है, पर वो तैरता इसलिए क्योंकि उत्प्लावन बल वहाँ पे काम करता है। तो यहाँ पे आप एडिशनल डिटेल देख लो कि पारे का घनत्व स्टील की तुलना में अधिक होता है। आपको पता है ना पारा जो है वो एक धातु ही होता है, ये आपको पता होगा। इस अब देख लो यहाँ पे घनत्व भी दे रखा है, इतना कुछ नहीं पूछेंगे आपको, इतना एडिशनल नहीं जाना है, पर फिर भी किसको अगर याद करना हो। हाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पारे के थर्मामीटर का आविष्कार फॉरेनहाइट ने किया था, इसलिए फॉरेनहाइट हम जो है यूनिट यूज़ करते हैं, टेम्परेचर की यूनिट होती है ना फॉरेनहाइट, तो ये हम यूज़ करते हैं क्योंकि थर्मामीटर का आविष्कार फॉरेनहाइट नामक साइंटिस्ट ने किया था। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट याद रखने लायक है। और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पारे के अयस्क कौन से, मतलब अ, अ, पारा किससे प्राप्त हो सकता है, रॉ मटेरियल क्या है, तो इसमें सिनबर होता है एच जी एस और कैलोमेंट। ये क्वेश्चन आ चुका है एक्चुअली, सिनबर तो आ चुका है, ये मैंने कहीं ना कहीं पढ़ा है, किसी न किसी एग्जाम में पूछा गया था सिनबर किसका अयस्क होता है, ऐसे पूछा गया था, सिनबर किसका अयस्क होता है, तो ये पारे का अयस्क होता है। और कैलोमेंट H G two C L two ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये चीज़ आप ये बोल्ड में जो लिखी हुई है पढ़ लेना, ठीक है। तो चलिए अब लास्ट के दो प्रश्न बचे हैं। रासायनिक यौगिक C A O C L two को सामान्यतः कहा जाता है, तो ये सही था मेरा, ब्लीचिंग पाउडर बोलते हैं इसको, आप इसका देख सकते हो फॉर्मूला, फॉर्मूला तो आपको पता ही है सी ओ सी एल टू, और इसे क्या बोलते हैं, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड बोलते हैं इसको। यह सूखे कास्टिक चूने पर क्लोरीन की क्रिया द्वारा तैयार किया जाता है, और यह देख सकते हो इसका यूज़ कहाँ कहाँ हो सकता है, कपड़ा उद्योग में होता है, रासायनिक उद्योग में होता है, पान, पीने के पानी को कीटाणु रहित करने में होता है। और सोडियम बाइकार्बोनेट क्या होता है, बेकिंग सोडा, और सोडियम हाइड्रोक्साइड एन ए ओ एच होता है कास्टिक सोडा, तो ये दो चीज़ें। और प्लास्टिक, प्लास्टर ऑफ पेरिस का भी फॉर्मूला याद करो, C S O four S two O, ठीक है। कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट को प्लास्टर ऑफ पेरिस के रूप में जाना जाता है, ये चीज़ भी आप याद रख लेना। तो लास्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं आज के। एसआई पद्धति में लेंस की शक्ति की इकाई क्या है, तो डायोप्टर होती है। अगर किसी ने थोड़े से फिजिक्स पढ़ा होगा टेंथ क्लास में, नाइन्थ क्लास में, तो वहाँ पे आपको दिखता होगा, वहाँ पे आपको आते हैं ये सब यूनिट्स आती हैं कि हमारी शक्ति की यूनिट क्या है, लेंस की शक्ति की यूनिट क्या है, ये सब चीज़ें वहाँ पे आती हैं। तो डायोप्टर इसका सही आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे एडिशनल डिटेल देख लो, डायोप्टर ब्रिटिश स्पेलिंग या डायोप्टर एक लेंस या वक्र दर्पण की ऑप्टिकल पावर के मापन की इकाई है, और एक डायोप्टर होता है वन एक बटा मीटर, ठीक है। ये क्या है, यह एक प्रकार की पारस्परिक लंबाई की इकाई है, ठीक है। अब देख लो यहाँ पे वॉट बिजली या उज्ज्वल प्रवाह की एक इकाई है, तो वॉट किसकी, बिजली की इकाई है। और कूलाम जो है विद्युत आवेश की इकाइयों की अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली, मीटर एसआई अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली में लंबाई की मूल इकाई और एसआई यूनिट मीटर होता है। तो अब ये जीके का पूरा सेक्शन मैंने समाप्त कर दिया है। नेक्स्ट मैं <clears throat> इंग्लिश का बनाऊंगा, नेक्स्ट सेक्शन इंग्लिश का होगा, फिर हिंदी, मैथमेटिक्स और रीजनिंग सारे मैं कंप्लीट कर दूंगा। कोशिश करूंगा कि एक साथ आपको दो दो वीडियोस दे दूं इनके सॉल्यूशन की, ताकि आप आसानी से जो देख सकें कि आप कितना इसमें अटेम्प्ट कर पा रहे हैं। अगर आप चाहें तो इसको टेस्टबुक डॉट कॉम से जाके भी अटैम्प्ट कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। सीधा simply test book T E S T B W K dot com पर जाइए और वहाँ पे R V N L junior assistant mock test ये सर्च कर लो इसको ना, इस टेक्स्ट को सर्च कर लोगे तो आपको ये टेस्ट मिल जाएगा, तो वहाँ से आप अटैम्प्ट कर सकते हैं। और इसके सोल्यूशन तो मैंने आपको सारे दिखाई दिए। तो नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगा इंग्लिश की इस सॉल्यूशन की, तो बने रहिए मेरे साथ इसी तरह की अच्छी वीडियोस के लिए। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।